सो हे नमस्का दोस्तों कैसे हैं आप सब मैं उराज आप सभी का इस नए वीडियो के अंदर स्वागत करता हूँ तो गाज यहाँ पर कई दिनों के बाद आज मैं Redmi Note 4 के उपर एक नया वीडियो बना रहा हूँ आज के वीडियो में गाज यहाँ पर हमारे पास फिर से एक नया पोर्टेट रोम Redmi Note 4 के लिए आ चुका है तो आज के वीडियो में हम इसके बारे में बात करने वाले हैं तो सबसे पहले तो मैं आपको इस रोम के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ इस पोर्ट के बारे में बता जाता हूँ तो इस पोर्ट को आप सिर्फ Redmi Note 4 पर ही इंस्टोर कर पाएंगे यह पहला पॉइंट है क्या भाई हम इसको Note 3 या फिर Redmi 5 पर इंस्टोर कर सकते हैं तो भाई ऐसा बिलकुल नहीं है सिर्फ यह Redmi Note 4 के लिए ही बना है तो यहाँ पर आपको AMIUI का वर्जन यहाँ पर मैंसन नहीं है क्योंकि यहाँ पर आपको स्टेबल वर्जन मिलने वाला है Mi Globe End of the Light Edition यहाँ पर आपको मिल रहा है उसके बाद सितर भाई ने इसको जो रूपोर्ट किया है आप ही हम बात कर लेते हैं इसके साथ आपको Android वर्जन कौन सा मिलेगा तो यहाँ पर आपको सेम Android बाई का सपोर्ट मिलने वाला है उसके बाद यहाँ पर हम डीटेल की बात कर लेते हैं यहाँ पर आपको अगस्त मेने का दो जर पीस का एक नया सिकर्यूटी पैज प्रोवाइट किया जा रहा है विसे गयाँ से मैं इस रूम को एक कंटे से यूज़ कर रहा हूं मुझे ऐसा कुछ भी खास प्रोब्लम नहीं लगा है मैंने इसको दो बार वापस से फ्लेश किया फिर पर मुझे इसमें कोई भी इसू नहीं मिला है तो सबसे पहले तो गाय से यहाँ पर बात कर लेते हैं डेवलोपर्स ने इसके अंदर आपको क्या-क्या नया दिया क्या-क्या चैंजिस इसके साथ आपको मिल रहे तो भाई यहाँ पर आपको जितने भी फिक्स और जितने भी नए-नए चीज़े मिल रही है वो मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ तो यहाँ पर लोक स्क्रीन, सिक्यूरिटी, कैल्क्यूलेटर, स्क्रीन टाइम, वन हेंनेट मोड, थीम्स उसके बाद हेल्थ जैसे आपस के अंदर आपको फिक्स और नए-नए जो भी फीचर है वो देखने को मिल जाते है अगर आपको इसका फूरा पूरा चेंज लोग पढ़ना है तो आपको डिस्क्रिप्सिन में जाना है वहाँ पर मैं आपको ये मेंसन कर दूँगा उसके बाद यहाँ पर बात करते हैं क्या-क्या डिवाइस के अंदर आपको चेंजस मिलते हैं तो यहाँ पर शिस्टम के अंदर आपको सायो में यू बिस्ट एक EMI-UI-20 का stable rome वो प्रोइड के आजा रहा है शात्मय यहाँ पर आपको security patch में update देखने को मिलता है उन स्क्रिन निविगेसन बार है जितने भी पोर्ट से उसमें यह प्रोब्लम रहता है कि आप उसको रिमूओ नहीं कर सकते है उसको कम्पलेटली यहां से रिमूओ कर दिया गया है उसके बाद लेटेस्ट जी आपको यहां पर इंस्टोल किया गया है ग्लोव मूल एड किया गया है और साथ में अच्छी बात यहां पर यही कि उसके अंदर आप अनलिमिटेट थीम से उसको डाउनलोड कर पाएंगे तो यह कुछ आपको चेंजिस आपको इसके साथ मिलने वाला है उसके बाद यहां पर यूटूब वैनेस और सिस्टम अप अपडेटर को भी यहां पर एड किया गया है तो ऐसे कुछ चेंजिस आपको यहां पर मिलने वाले ही परफॉंस के बात करें तो भाई यहां पर आपको मोड वी टूपूट थी पाई का एक नया करनल वगरा मिल जाए साथ में यहां पर आपको थर्मल एयर एंजिन टूपूइट जीरो का सपोर्ट भी मिल रहा है साथ में यहां पर सिस्टम कूल डाउन ट्विक्स भी यहां पर किये गए तो भाई आप सोच सकते हैं उस रोम में आपको कितना मज़ा आएगा तो यहां पर हम बात करते हैं ओडियो की बाई तो ओडियो में आपको मी साउंड एन हांचर जो नहीं मिलता है अ आप देख सकते हैं अब हम बात कर लें आपको इसके अंदर वैसे क्या खास मिल रहा है तो भाई मैंने सबसे पहले इसको नस्तूल किया तो भाई मुझे यहां पर अवरी थीम से हो काफी कमल का लगा क्योंकि अकसर पोस होते हैं उसके इनदर एवोडी थेम का support आपको नही तो पर इसके अंदर आप जितने चाहे उतने यहां पर थीम स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, इसका जो भी थीम वगरा उसको यहां पर आके आप डाउनलोड कर सकते हैं, तो मैंने यहां पर पहले से ही उसको डाउनलोड करके रखा, यहां पर आप देख सकते हैं, कुछ थीम आपको pre-install मिलेंगी, कुछ theme आपको download करने पड़ेगी और यहाँ पर setting में भी आपको अलग theme देखने को मिल जाती है जैसे ही आप यहाँ पर setting में आएंगे तो यहाँ पर आपको उसका कुछ style है कुछ theme है ओभी देखने को मिलता है और theme store से आप अपनी custom theme से उसको भी यहाँ पर लगा सकते है तो यह एक नया changes मुझे इसके अंदर लगा है उसके बाद दूसरा change मुझे यह लगा है कि भाई इसके अंदर आपको 2 face data है उसको add करने का option मिलता है तो भाई आप fingerprint के तरह ही यहाँ पर 2 face data है उसको add कर सकते है आप ही भाई मुझे पता नहीं है कि यह नया feature है या फिर पूरा नहीं है मैंने कितने टाइम से Redmi Note 4 को use नहीं किया है तो भाई मुझे इतना पता नहीं है पर यहाँ पर मुझे यह भाई feature काफी अच्छा लगा है क्योंकि कई बार क्या होता कि मैं और मेरा वाई इसको use कर रहे फोन को तो उसका face data add होनी को वज़े से मैं अपना face data use नहीं कर सकता तो भाई यह feature भी मुझे काफी अच्छा लगा है यह change भी मुझे काफी अच्छा लगा है उसके बाद यहाँ पर बात करते है stability की तो भाई stability में कोई भी सवाल नहीं है क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते है फास्टली यह work करता है कभी भी lag नहीं किया है मेरा और यहाँ पर camera वगरा सब कुछ यहाँ पर work कर रहा है तो गैस अगर आपको यह room अच्छा लगा है तो भाई आप description में जाके इसको download कर सकते है आगे में वीडियो में आपको बताने वालों कैसे आपको इसको install करना है तो उसके लिए आप इस वीडियो को पूरा देख सकते है और गैस जिन लोगों का सवाल था मेजी SK के लिए यानि की root manager के लिए तो भाई अगर आप इसको install करते है तो आप इसमें banking app को भी use कर सकते है कोई भी issue नहीं होगा उसके बाद यहाँ पर मैंने जैसे की बोला पाई Dolby Atmos यहाँ पर आपको मिल जाता है उसके बाद यहाँ पर आपको Wiper for Apex और दूसरे कई सारे audio module देखने को मिल जाते है तो भाई यह अच्छी बात है और यहाँ पर बात करते है third party apps के तो यहाँ पर आपको YouTube का Venice version और यहाँ पर camera go यहाँ पर Gcam आपको मिल जाता है तो इसको आप photo और video लेने के लिए use कर पाएंगे तो यह सब changes आपको मिलने वाल है अगर guys आपके मन में आपकोई सवाल है तो आप मुझे comment section में बताईएगा तो वहाँ पर मैं आपके सारे सवालों के जवाब दे दूँगा तो अभी guys हम बात करते हैं कैसे इसको install करना है तो आपको जाना है description में description में आपको इसका link मिल जाएगा वहाँ पर जाके आप इसको download कर सकते हैं download हो जाने के बाद किसी भी custom recovery से हम इसको fresh कर सकते हैं तो guys यहाँ पर recovery में same recovery use करता हूँ जो भी वीडियो हो उसमें यहाँ पर orange fox recovery का use करता हूँ क्योंकि यह आसान होता है और इसमें आपको कोई भी errors देखने को नहीं मिलता है तो अगर आप चाहें तो इसको भी description में जाके download कर पाएंगे तो सबसे पहले guys यहाँ पर आपको आपका जितना भी data है उसको यहाँ से backup बना लेना है क्योंकि हो सकता है कई बार होता है कि आपका battery कम हो गया या फिर by mistake लिए आप से restart हो गया तो आपका जो भी data वगरा हो format हो सकता है उसकी वज़े से यहाँ से आपको यहाँ पर system data boot vendor इन सभी को आपने एक बार backup बना लेना है और backup बन जाने के बाद यहाँ पर wipe पे click करना system delivery catch vendor इन सभी को आपने wipe कर देना है जैसे यह wipe हो जाता है उसके बाद simply आपको यहाँ से रोम का फाइले उसको यहाँ से locate करके इसको swipe कर देना है तो लीजिए भाई हमारा जो रोम यह भी installation स्टार्ट हो चुका है थोड़ी देर में यह install हो जाएगा उसके बाद आप उसको reboot कर पाएंगे तो इस तरीके से आप इस रोम को अपने Redmi Note 4 पर install कर सकते हैं आसा करता हूँ कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा अगर मुझसे कोई भी point मिस हो गया तो आप मुझे comment section में पूछ सकते हैं तो वहाँ पर मैं आपको जरूर से answer दे दूँगा तो गैस वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को like कीजिएगा अगर आपके कोई भी suggestion है तो आप मुझे comment section में पता सकते हैं तो बस गैस आज का वीडियो यहीं तक था मिलते हैं नए वीडियो में